नमस्कार, आपका स्वागत Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम।
एक्टर अनुपम खेर ने हालिया इंटरव्यू में दिवंगत एक्टर सतीश कौशिक की बेटी के बारे में बात की। इस दौरान उन्होंने बताया कि सतीश की मौत के पाँच महीने बाद वंशिका कैसी है। साथ ही उन्होंने कहा कि वंशिका की ज़िंदगी में कभी भी सतीश कौशिक की जगह नहीं ले सकते। 9 मार्च 2023 के दिन कार्डियक अरेस्ट के चलते सतीश कौशिक का निधन हुआ था। तब से अनुपम खेर उनकी बेटी का ख्याल रखते हैं। अपने बिजी शेड्यूल के बीच वह वंशिका के लिए जरूर समय निकालते हैं। अनुपम खेर ने बताया कि कैसे दोस्त सतीश कौशिक के जाने के बाद उनकी बेटी वंशिका की ज़िंदगी में पिता की कमी को पूरा करने की कोशिश करते हैं। अनुपम ने कहा कि उन्होंने भी अपनी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा खो दिया। उन्हें अपने अजीज दोस्त की बहुत याद आती है। अनुपम ने सतीश कौशिक की बेटी वंशिका के बारे में बात करते हुए कहा, सतीश की मौत से पहले भी मैं उनके घर जाता था, तब भी मैं वंशिका से खूब बातें करता था, लेकिन उनकी मौत के बाद अब मैं वंशिका से मिलने के लिए जी जान लगा देता हूँ। मैं हर हाल में उसके लिए समय निकालता हूँ ताकि वंशिका को यह महसूस हो सके कि उसकी ज़िंदगी में भी पिता के जैसा कोई शख्स है।
इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।